गोरिल्ला आर्मी में अगले महीने से होगी भर्ती दोस्तों। सूचना के बाद पुलिस एटीएस ने मुखबिर तंत्र और पहरा किया सख्त। प्रदेश सहित छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र प्रांत में सक्रिय नक्सलियों का संगठन पीपुल्स लिबरेशन गोरिल्ला आर्मी बहुत जल्द संगठन का विस्तार करने का प्रयास जुटा रहा है। कारण प्रदेश में नक्सलियों का प्रभाव लगातार कम होने से पीएलबीए ने दलम के माध्यम से बालाघाट जिले के विभिन्न गांवों में गोरिल्ला आर्मी में दिसंबर से युवाओं की भर्ती के संकेत दे दिए हैं। बालाघाट जिला पुलिस के माध्यम से यह खबर प्रदेश मुख्यालय पहुँची, जिसके बाद बालाघाट, मंडला और डिंडौरी पुलिस एटीएस ने अपने मुखबिर तंत्र और पहरा सख्त कर दिया है। नक्सलियों की गतिविधि पर नज़र जमाए नागरिकों का कहना कि अभी नक्सल प्रभावी गाँव में बैठकों का दौर जारी है। इन बैठकों में पीएलसीए के दलम सदस्य भी शामिल हो रहे हैं। यह दलम सदस्य बैठकों में जानकारी देते हैं कि गोरिल्ला आर्मी में प्रतिवर्ष दिसंबर में नए सदस्यों की भर्ती होती है। बैठक में पहुँच रहे चार दलम। बताया गया है कि बालाघाट जिले के गाँव में होने वाली सामान्य बैठकों में पीएलजीए के दलम, देवरी दलम, टांडा दलम, विस्तार दलम, मजालखंड दलम के सदस्य शामिल होते हैं। एक दलम की सदस्य संख्या 25 होती 25 से 40 होती है, जिनके सदस्य बदल बदल कर बैठकों में पहुँचते हैं। बदल गया था मतदान का समय। मध्य प्रदेश के विधानसभा निर्वाचन 2023 के लिए 17 दिसंबर को प्रदेश के विभिन्न मतदान केंद्रों पर सुबह सात से शाम छः बजे तक मतदान हुआ। वहीं निर्वाचन आयोग के निर्देश पर बालाघाट और मंडला और डिंडौरी जिले के नक्सल प्रभावित क्षेत्र के करीब 80 मतदान केंद्रों पर मतदान का समय सुबह सात से तीन बजे तक रहा।